कोई भी देश अपना सामान को एक्सपोर्ट या इंपोर्ट करने के लिए तीन तरीके के मेथड का यूज़ करता है। नंबर वन ट्रेन के द्वारा, नंबर टू एरोप्लेन के द्वारा, नंबर थ्री शिप्स के द्वारा। तो हम लोग बात करने वाले हैं शिप्स के बारे में। तो ऐसा है कि शिप जब भी समुद्र से आती है तो उस समय समुद्र में तो काफ़ी सारे लहरें गिरती है, काफ़ी सारे तूफान आती है, मगर शिप का जो container है वो गिरता क्यों नहीं है? जब शिप बहुत ज़्यादा जब टेढ़ा हो जाए तो शिप का container तो गिर जाना चाहिए, बट कभी नहीं गिरता। तो ऐसा क्या कारण है कि नहीं गिरता है? Container कभी गिरता क्यों नहीं है? तो आज हम लोग उसके बारे में जानेंगे। एक्चुअली में एक container के चारों साइड में इस तरह का डिजाइन पाया जाता है और इसमें ओवल शेप का छेदा पाया जाता है। एक के ऊपर एक इस तरह से रखा जाता है कि एक दूसरे का वो जो कोना है, चारों कोना, वो बराबर हो पाए। और उसके बाद इसका जो ट्विस्ट लॉक होता है उसे लॉक कर दिया जाता है। उसके बाद एक कुछ भी हो जाए तो एक गिरने वाला नहीं है क्योंकि लॉक हो चुका है।